hello friends, आज मैं आपको बोट नेक ब्लाउज पर cutwork designs बनाना बताऊंगी बहुत ही आसान तरीके से और बहुत ही फिनिशिंग के साथ। तो दोनों स्लीव्स और बॉटम पर हम cutwork रेडी करेंगे और नेक पर हम बोट नेक के साथ पीटर पेन कॉलर, जो बेबी कॉलर होता है, वह लगाएंगे बहुत ही आसान तरीके से। तो चलिए फ्रेंड्स, हम डिज़ाइंस बनाना स्टार्ट करते हैं। पहले हम स्लीव्स पर डिज़ाइंस बनाएंगे। तो लॉन्ग स्लीव्स की कटिंग कर ली है और हमने इस टाइप से मार्किंग कर ली है स्लीव्स पर, जिससे हमको ध्यान रहे कि किस साइड में हमको डिज़ाइंस बनानी है। अब पेपर कैनवास की एक पट्टी कट की है दो इंच चौड़ाई की और उस पट्टी पर हमको हाफ इंच पर एक सीधी लाइन बनानी है इस टाइप से, और इस लाइन से हमको पौने एक इंच पर एक मार्किंग और करनी है और लगभग पौने एक इंच की दूरी पर एक लाइन और बना लेनी है सीधी। अब इन दोनों लाइनों के बीच में हमको एक राउंड शेप लेना है और राउंड शेप की सहायता से हमको इस टाइप से डिज़ाइंस बनाकर रेडी कर लेना है पूरी पट्टी पर। तो हम ये जो डिज़ाइंस बना रहे हैं ना, आप देख सकते हो दोनों लाइंस के बिल्कुल बीच में बना रहे हैं, इससे कम या ज़्यादा नहीं लेना है। अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो कटिंग भी हमको बिल्कुल जैसा हमने मार्किंग की है सेम उसी मार्किंग के ऊपर कट करते जाना है। सभी की साइजें बिल्कुल बराबर रखनी है। और इस पट्टी की जो चौड़ाई है ना, हमको वो जो हमारे स्लीव्स पर अटैच करेंगे, जो हमारे स्लीव्स की जितनी भी चौड़ाई है फिटिंग की, उसी के बराबर इस पट्टी की जो लंबाई रखनी है। और इसी टाइप से हम आगे भी सभी डिज़ाइंस को इसी तरीके से रेडी करेंगे। अब हमने जहाँ पर मार्किंग की है वहाँ पर हाफ इंच की गैप रखेंगे हम स्लीव्स की साइड में और यहाँ पर इसको प्रेस से अच्छे से चिपका देंगे। चिपकाने के बाद हमको मेन फैब्रिक पर रखना है। मेन फैब्रिक को हमने सीधा रखा है और इसे इसके ऊपर रखा है और साइड में सिलाई चलाकर अटैच कर लिया है। अब इस kngure पर भी सिलाई चलाएंगे। तो जैसा राउंड शेप बनाया है सेम राउंड शेप में ही हमको सिलाई चलाते जाना है।
यह सिलाई हमको पेपर कैनवास के बिल्कुल पास पास चलानी है, पेपर कैनवास से दूर भी नहीं चलानी है और पेपर कैनवास के ऊपर भी नहीं चलानी है।
तो इस टाइप से हमने जो पेपर कैनवास के ऊपर डिज़ाइंस बनाई है उतनी ही हमको सिलाई चलाते जाना है। अब हमने जो सीधी सिलाई चलाई थी उसको कट कर देना है और यहाँ से कॉर्नर में जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे भी हम कट कर देंगे।
वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए फ्रेंड्स, बाद में आपको याद नहीं रहती है।
ध्यान रखिए सिलाई को कट नहीं करना है और जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे सभी को कट कर देना है और राउंड में हल्के हल्के से कट्स लगा लेने हैं। मेन फैब्रिक को हमने यहाँ पर सीधा रखा हुआ था, तो अब इसे हम उल्टी साइड पर फोल्ड कर देंगे लाइनिंग पीस को और सभी डिज़ाइंस को इस टाइप से अच्छे से बाहर की साइड में निकाल लेंगे। अब कुछ भी नुकीली चीज़ लेंगे और उससे इनको अच्छे से और सेट कर लेंगे और इनको प्रेस चलाकर सेट कर लेंगे। जैसे हमने एक स्लीव्स पर डिज़ाइंस बनाया है सेम उसी तरीके से हमको दूसरे स्लीव्स पर भी डिज़ाइंस बनाकर रेडी कर लेना है। स्लीव्स पर साइड पर सिलाई चला लेंगे और एक्स्ट्रा फैब्रिक की कटिंग कर देंगे। तो इस टाइप से मैंने दोनों स्लीव्स डिज़ाइन रेडी कर लिया है। अब हमने यहाँ पर बैक पार्ट पर
बोट नेक बनाकर रेडी कर लिया है और बैक पर टक्स भी डाल लिए हैं। अब हमने जैसे स्लीव्स में डिज़ाइंस बनाई थी सेम उसी तरीके से हमको बैक पार्ट पर भी पेपर कैनवास पर डिज़ाइन कट करना है और इस टाइप से लाइनिंग पीस के ऊपर चिपका लेना है। अब यहाँ पर भी हम सिलाई चलाएंगे। तो देखिए हमने स्लीव्स पर तो जो हमारे स्लीव्स का लाइनिंग पीस था उस पर ही चिपका लिया था पेपर कैनवास को, लेकिन यहाँ पर मैंने एक्स्ट्रा पट्टी जो हम पट्टी फोल्ड करते हैं उस पट्टी के ऊपर चिपकाया है इस पेपर कैनवास की डिज़ाइंस को और साइड से हाफ इंच इतना एक्स्ट्रा फैब्रिक को फोल्ड कर दिया है। अब इस पट्टी को हमने सीधी साइड पर रखा रखकर सिलाई चलाई है और इसे भी हम सेम तरीके से कट कर लेंगे और उल्टी साइड पर फोल्ड कर देंगे। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए। ये देखिए इस टाइप से पूरी पट्टी को हमने उल्टी साइड पर फोल्ड कर दिया है और इन्हें भी हम नुकीली चीज़ से अच्छे से फिनिशिंग से रेडी कर लेंगे और इन पर प्रेस चला लेंगे। तो इस टाइप से हमारा बैक डिज़ाइन भी बनकर रेडी हो गया है। अब हम कॉलर की कटिंग करेंगे। तो यहाँ पर पेपर कैनवास लिया है फाइव इंच चौड़ाई और सेवन इंच लंबाई का। अब यहाँ पर हम फोर इंच पर नेक की मार्किंग करेंगे और फोर बाय फोर का एक चौकोर बॉक्स बना लेंगे और यहाँ पर बोट नेक का शेप बना देंगे। अब नीचे की साइड से एक इंच इतना गैप रखते हुए यहाँ पर हम कॉलर का शेप बनाएंगे राउंड में। तो यह शेप आपको अगर ज़्यादा चौड़ाई में बनाना हो तो इस टाइप से भी बना सकते हो और, और अगर नॉर्मल बनाना है तो आप इसकी चौड़ाई कम भी कर सकते हो इस टाइप से नीचे की साइड से। तो यहाँ पर हम नॉर्मल साइज़ का पीटर पेन कॉलर बनाएंगे। तो यहाँ पर मैंने शेप बना लिया है। अब हम बाहर की साइड से इसकी कटिंग कर देंगे और यहाँ पर हमने एक इंच इतनी गैप रखी है। अब अंदर से हमने जो बोटनेक का शेप बनाया है उसकी भी कटिंग कर लेंगे। अब इस कॉलर को हम मेन फैब्रिक के ऊपर चिपका लेंगे प्रेस से। यहाँ पर मेन फैब्रिक के ऊपर चिपकाने के बाद हमने लाइनिंग पीस के ऊपर रखा है और बाहर की साइड में हम सिलाई चला लेंगे। तो यहाँ पर मैंने मेन फैब्रिक के दो पीस जॉइंट किए हैं क्योंकि इसकी चौड़ाई नहीं, मेरे पास एक्स्ट्रा फैब्रिक नहीं रहा था। अगर आपके पास प्लेन फैब्रिक है तो आप डायरेक्ट ही मेन फैब्रिक की उल्टी साइड पर चिपका लीजिए पेपर कैनवास को। लाइनिंग पीस के ऊपर चिपकाने के बाद हमने सिलाई चला ली है सेम राउंड में और साइड में हम हल्के हल्के से कट्स लगा देंगे और इसे फोल्ड कर लेंगे। फोल्ड करने के बाद जो अंदर से पेपर कैनवास दिया हुआ है सेम उसी की साइज में हम इस पर भी बोटनेक का शेप बना लेंगे। अब फ्रंट पार्ट को सेंटर से कट करेंगे और ये जो हमने बोटनेक का शेप पेपर कैनवास के शेप के बराबर ही बनाया है तो इसे भी हम डबल फोल्ड करेंगे और सेंटर पर कट्स लगा देंगे। कट से कट को मिलाते हुए रखेंगे और बोट नेक की सिलाई, बोट नेक के शेप पर सिलाई चला लेंगे।
तो देखिए इस शेप को हमने उल्टा करके रखा है फ्रंट वाले साइड की उल्टी साइड में। अब हम अंदर से कटिंग करेंगे, राउंड में हल्के हल्के से कट्स लगा लेंगे और इसे हम सीधी साइड पर फोल्ड कर देंगे। फोल्ड करने के बाद हम एक सिलाई और चला लेंगे। तो यह सिलाई हमको कॉलर के पास पास चलानी है ब्लाउज की साइड में। अब कॉलर को हम सीधी साइड पर फोल्ड करेंगे और नेक पर एक सिलाई और चला लेंगे जिससे अच्छे से सेट हो जाएगा। कॉलर को अटैच करने के बाद हम प्रिंसेस कट के शेप को ज्वाइंट कर लेंगे दोनों साइड में और जैसे हमने बैक पार्ट पर डिज़ाइंस बनाकर रेडी किया है सेम उसी तरीके से हमको फ्रंट वाले पार्ट पर भी कटवर्क बनाकर रेडी कर लेना है। अब बैक पार्ट और फ्रंट पार्ट के शोल्डर ज्वाइंट करेंगे और मैंने बहुत सारी वीडियो डाल रखी है blouse stitching की, तो वहाँ पर देखकर आप फिनिशिंग के साथ ब्लाउज की stitching कर लीजिए और परफेक्ट तरीके से ब्लाउज में फिटिंग डाल लीजिए। तो फ्रेंड्स हमारा ब्लाउज बनकर रेडी हो गया है। कैसा लगा आज का वीडियो कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए, वीडियो को शेयर करिए, चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching.